नमस्कार, VKBNews के सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। राज्य सरकार ने एक फरवरी से कॉलेजों और यूनिवर्सिटीज़ को भी खोलने का फैसला किया है। उच्च और तकनीकी शिक्षा विभाग के इस प्रस्ताव को राज्य सरकार ने अपनी मंजूरी दे दी है। वहीं मुंबईकरों के लिए बुधवार की सुबह भी ठंडी भरी रही। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक इस तरह का खुशगवार मौसम का लुत्फ मुंबईकर और दो दिन उठा पाएंगे। इसी बीच मुंबई के मलाड मालवणी इलाके में खेल के मैदान का नाम टीपू सुल्तान मैदान रखने पर शिवसैनिक भी अपनी ही सरकार के खिलाफ खड़े हो गए हैं। मैदान के बाहर शिवसेना के स्थानीय नेताओं ने पहुंचकर हंगामा किया और नारेबाजी की। उधर मुंबई में तीन मंजिला इमारत अचानक ढह गई। हालांकि घटना में किसी भी हताहत होने की खबर नहीं है। वहीं प्रदेश सरकार ने मंत्रालय में अधिकारी की कुर्सी पर बैठकर फाइल का अवलोकन करने वाला फोटो वायरल करने के मामले में भाजपा सांसद किरीट सोमैया को नोटिस भेजा है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
महाराष्ट्र में कोरोना के मामले कम होने के साथ साथ कुछ दिन पहले स्कूलों को खोल दिया गया था। अब राज्य सरकार ने एक फरवरी से कॉलेजों और यूनिवर्सिटीज को भी खोलने का फैसला किया है। उच्च और तकनीकी शिक्षा विभाग के इस प्रस्ताव को राज्य सरकार ने अपनी मंजूरी दे दी है। हालांकि सरकार ने स्थानीय परिस्थितियों के अनुरूप कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों को खोलने या न खोलने का अधिकार कॉलेज और यूनिवर्सिटी प्रशासन के अलावा स्थानीय जिला प्रशासन को दिया है। साथ ही ये भी कहा है कि जिन विद्यार्थियों को कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज मिल गई है, उन्हीं को कॉलेज और यूनिवर्सिटी में प्रवेश दिया जाए। स्कूलों के बाद कॉलेज और यूनिवर्सिटी खोले जाने के सरकार के फैसले का शैक्षणिक जगत ने स्वागत किया है। सरकार ने इसके साथ ही ये साफ कर दिया है कि पंद्रह फरवरी तक आयोजित होने वाली परीक्षाएं ऑनलाइन ही होगी। इसके बाद की परीक्षाएं ऑफलाइन ली जा सकेगी। बता दें कि महाराष्ट्र सरकार के शिक्षा विभाग ने आगामी चौबीस जनवरी से राज्य के सभी जिलों में स्कूल खोलने के आदेश जारी किए थे। दरअसल बच्चों के अभिभावकों की तरफ से ये मांग काफी समय से की जा रही थी कि स्कूलों को खोला जाए। लगातार स्कूल खोलने की बढ़ रही मांग के चलते शिक्षा विभाग में मुख्यमंत्री को इस संबंध में एक प्रस्ताव भी भेजा था, जिस पर मुख्यमंत्री ने अपनी सहमति की मुहर लगा दी थी। मुंबईकरों के लिए बुधवार की सुबह भी ठंडी भरी रही। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक इस तरह का खुशगवार मौसम का लुत्फ मुंबईकर और दो दिन उठा पाएंगे। इसके बाद मौसम सामान्य होने लगेगा। बता दें कि शनिवार को हुई हल्की बूंदाबांदी के बाद रविवार से ठंड शुरू हो गई। मौसम वैज्ञानिक दिनेश मिश्रा ने बताया कि पश्चिमी विक्षोभ सरकने के बाद बनने वाले अधिक दबाव के क्षेत्र में उत्तरी हवाओं का बहाव दक्षिण की ओर हो जाता है। इससे ठंड पड़नी शुरू हो जाती है और तापमान लुढ़कने लगता है। क्षेत्रीय मौसम विभाग के अधिकारी सुषमा नायर ने बताया कि पश्चिमी विक्षोभ के हटने के बाद आगामी अड़तालीस घंटे में उत्तर मध्य महाराष्ट्र के कई जिलों और मराठवाड़ा में शीतलहर का अनुमान है। यहाँ शीत रहने की भी अनुमान है।
सुषमा नायर ने बताया कि जिन इलाकों में न्यूनतम तापमान 10 डिग्री और अधिकतम तापमान सामान्य से 6 डिग्री सेल्सियस तक कम रहे, उसे शीत दिन ही कहा जाता है। इसके पहले मुंबई के सांता क्रूज में मंगलवार को न्यूनतम तापमान 13.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य तापमान से 3 डिग्री कम रहा। इसके पहले 10 जनवरी को सबसे कम न्यूनतम तापमान 13.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया था। मुंबई के मलाड मालवानी इलाके में खेल के मैदान का नाम टीपू सुल्तान मैदान रखने पर जहां भाजपा विरोध कर रही थी और ठाकरे सरकार पर निशाना साध रही थी, वहीं अब कुछ शिवसैनिक अपनी ही सरकार के खिलाफ खड़े हो गए हैं। शिवसेना नेता सुधाकर सुर्वे के नेतृत्व में कई कार्यकर्ताओं ने इसका विरोध किया है। मैदान के बाहर शिवसेना के स्थानीय नेताओं ने पहुंचकर हंगामा किया और नारेबाजी की। शिवसेना नेताओं का टीपू सुल्तान नाम पर विरोध है। शिवसेना का कहना है कि मैदान का नाम एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर रखा जाए। शिवसेना का कहना है कि ठाकरे सरकार में मंत्री असलम शेख ने अगर नाम नहीं बदला तो विरोध जारी रहेगा। बीजेपी प्रवक्ता और विधायक राम कदम ने फिर से असलम शेख की खिंचाई करते हुए कहा कि राज्य के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हिंदुत्व के मुद्दे पर तो दूसरों को नसीहत दे रहे थे, अब उनकी सरकार में मंत्री मुंबई में टीपू सुल्तान के नाम से मैदान का लोकार्पण कर रहे हैं। ये वही टीपू सुल्तान है जिसने एक ही नहीं बल्कि हजारों हिंदुओं का कत्ल किया था, हिंदुओं के मंदिर तोड़े हैं, उन्हें प्रताड़ित किया है। क्या महाराष्ट्र के हिंदुत्ववादी मुख्यमंत्री ऐसे शख्स के सम्मान में उसके नाम पर मैदान का लोकार्पण बर्दाश्त करेंगे, वो भी महाराष्ट्र की भूमि पर? मुंबई में तीन मंजिला इमारत अचानक ही ढह गई। घटना में दो से तीन लोगों के दबे होने की आशंका जताई जा रही है। सूचना मिलते ही दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंच गई। अधिकारियों की ओर से बताया गया कि घटना में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। कोरोना प्रोटोकॉल के चलते बचाव कार्य में काफी एहतियात बरती गई। लोगों को भी इस दौरान सचेत रहने के लिए कहा गया। मुंबई दमकल विभाग की ओर से आधिकारिक रूप से बताया गया कि मलाड के मलवानी इलाके में एक तीन मंजिला इमारत गिरी है। इसके मलबे में दो से तीन लोगों के दबे होने की आशंका है। दमकल की चार गाड़ियां मौके पर पहुंचकर राहत और बचाव के काम में जुटी हुई है। अभी तक किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। पुलिस और प्रशासन की टीम मौके पर मौजूद है। इसके पहले साउथ मुंबई की कमला बिल्डिंग में भीषण आग लगने से सात लोगों की मौत हो गई थी। अधिकारियों के अनुसार तारदेव में स्थित बीस मंजिला इमारत के अठारहवें माले पर लेवल तीन की आग लगी थी। इमारत में रहने वालों ने बताया कि आग लगते ही पूरी बिल्डिंग धुएं से भर गई। रिपोर्ट्स के अनुसार घटना के दौरान नब्बे से ज्यादा लोग खुद से या पड़ोसियों की मदद से बाहर निकले। इस दौरान 21 फायर इंजन और सात जम्बो टैंकर्स लगाए गए। करीब दो घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। प्रदेश सरकार ने मंत्रालय में अधिकारी की कुर्सी पर बैठकर फाइल का अवलोकन करने वाला फोटो वायरल करने के मामले में भाजपा सांसद किरीट सोमैया को नोटिस भेज दिया है। नोटिस में कहा गया है कि सोमैया को शिवसेना विधायक प्रताप सरनाईक की इमारत के अवैध निर्माण कार्य पर जुर्माना और ब्याज माफ करने वाले राज्य मंत्रिमंडल के फैसले से संबंधित फाइल के अवलोकन की अनुमति दी गई थी। इसके तहत सोमैया को 24 जनवरी की दोपहर एक बजकर बीस मिनट पर मंत्रालय में सहायक जन सूचना अधिकारी ने सरनाईक से जुड़े राज्य मंत्रिमंडल के फैसले की फाइल अवलोकन के लिए उपलब्ध कराई थी। लेकिन सोमैया के फाइल का अवलोकन करते समय उनके बगल में खड़े कार्यालय के सहायक कक्ष अधिकारी और लिपिक के साथ वाला फोटो मीडिया को जारी किया गया।
ये कार्यालयीन कामकाज के दृष्टिकोण से अनुचित है। इस पर सोमैया ने कहा कि मैं डरने वाला नहीं हूँ, मैं घोटालेबाजों का घोटाला उजागर किए बिना चुप नहीं बैठूंगा। वहीं विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस सोमैया को भेजी गई नोटिस पर भड़क गए। फडणवीस ने कहा कि मंत्रालय के हर विभाग में सीसीटीवी है। सोमैया का फोटो किसने खींचकर वायरल किया है ये आसानी से पता चल जाएगा, लेकिन सरकार का दिमाग ठिकाने पर नहीं है।
देश आज तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस का जश्न मना रहा है। राजपथ पर मुख्य कार्यक्रम शुरू होने के पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेशनल वॉर मेमोरियल पहुंचे और करीब 26,000 शहीद जवानों को नमन किया। वहीं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के राजपथ पहुंचते ही राष्ट्रगान और 21 तोपों की सलामी के बाद परेड की शुरुआत हुई। इसी दौरान पीएम नरेंद्र मोदी के सिर पर ब्रह्म निशान वाले काले रंग की उत्तराखंडी टोपी की खूब चर्चा रही। इसी बीच सुप्रीम कोर्ट ने फ्री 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 वाले चुनावी वादे पर राजनीतिक दलों की क्लास लगाई। तो उधर तमिलनाडु में हजारों साल पुरानी आचार संहिता के प्रमाण मिले हैं। उथिरामेरू कस्बे में स्थित वैकुंठा पेरुमल मंदिर में चबूतरे की दीवारों पर 920 ईस्वी के आसपास चोल वंश का वीर राज्यादेश दर्ज है, जिनमें कई प्रावधान मौजूदा आदर्श चुनाव संहिता में भी है। इसके अलावा इंदौर के देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर बुधवार सुबह दुबई जाने के लिए पहुंचे अट्ठानवे यात्रियों में से 12 यात्रियों जांच के दौरान कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। देश के इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
आज देश तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस का जश्न मना रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नेशनल वॉर मेमोरियल पहुंचकर शहीद हुए करीब छब्बीस हजार जवानों को नमन किया। वहीं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के राजपथ पहुंचने के बाद पीएम मोदी ने हाथ जोड़कर उनका स्वागत किया। इसके बाद राष्ट्रगान और 21 तोपों की सलामी के बाद परेड की शुरुआत हुई। परेड में गुजरात की झांकी को गुजरात के आदिवासी आंदोलन की थीम से प्रदर्शित करता दिखाया गया, तो मेघालय की झांकी में एक महिला को बांस की टोकरी और कई बांस के उत्पादों को बुनते हुए दिखाया गया। वहीं डीआरडीओ ने सामरिक शक्ति का प्रदर्शन किया। डीआरडीओ ने पनडुब्बी के लिए एयर इंडिपेंडेंट प्रपोल्शन सिस्टम तकनीक दिखाई। भारतीय वायुसेना की झांकी भविष्य के लिए भारतीय वायुसेना के परिवर्तन विषय को प्रदर्शित किया गया। इसमें MiG 21 light combat helicopter, Ashlesha radar और राफेल विमान के स्केल डाउन मॉडल प्रदर्शित किए गए। परेड में भारतीय नौसेना की झांकी ने भी हिस्सा लिया। सिख लाइट इन्फेंट्री दस्ते का जोश देखने लायक रहा। Centurion tank, PT seventy six, MBT Arjun MKI टैंकों ने शानदार प्रदर्शन किया। परेड में सबसे आगे हॉर्स कैवेलरी 61 की पहली टुकड़ी रही। ये दुनिया में एकमात्र सेवारत सक्रिय हॉर्स कैवेलरी रेजिमेंट है। गणतंत्र दिवस के अवसर पर नेशनल वॉर मेमोरियल में सलामी देने गए पीएम मोदी ने कुर्ते पजामे के साथ ही सिर पर काले रंग की उत्तराखंडी टोपी पहन रखी थी। पीएम नरेंद्र मोदी के सिर पर ब्रह्म निशान वाली काले रंग की उत्तराखंडी टोपी को चुनाव के साथ ही दिवंगत सीडीएस जनरल बिपिन रावत को श्रद्धांजलि देने के तौर पर भी देखा जा रहा है। पारंपरिक टोपी में थोड़ा नयापन जोड़ा गया। इसमें ब्रह्मा कमल लगाया गया है। ऐसा इसीलिए किया गया है कि ये उत्तराखंड का राज्य पुष्प है। टोपी पर एक पट्टी जोड़ी गई जिस पर चार रंग है। ये रंग जीव, प्रकृति, जमीन, आसमान, इससे मिलकर बने हिमालयी राज्य के प्रतीक है। उनकी ये टोपी काफी पसंद की जा रही है। वायुसेना के हेलीकॉप्टर दुर्घटना हादसे में देश के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat शहीद हो गए थे।
रावत भी अक्सर कार्यक्रमों के दौरान इसी तरह की टोपी सिर पर पहने नजर आ जाते थे। गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर शहीद रावत को मरणोपरांत पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पीएम ने इस लुक से पहाड़ी राज्यों में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव को साधने की कोशिश के तौर पर देखा जा रहा है। उत्तराखंड सहित पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं। देश की सर्वोच्च अदालत ने एक याचिका पर चुनाव आयोग और सरकार की राय मांगी है कि क्या फ्री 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 वाले चुनावी वादे करने वाले राजनीतिक दलों की मान्यता रद्द करके उनसे उनका चुनाव निशान छीन लिया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने जिस याचिका पर सुनवाई के दौरान चुनाव आयोग और केंद्र सरकार को नोटिस भेजकर उनकी राय मांगी है, वह भारतीय जनता पार्टी के नेता और सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील अश्विनी उपाध्याय ने दायर की थी। अश्विनी उपाध्याय विभिन्न क्षेत्रों में सुधार संबंधी याचिकाएं डालते रहते हैं। उन्होंने चुनाव पूर्व मुफ्त उपहार के वादों के चलन पर रोक लगाने वाली याचिका में केंद्र सरकार और भारतीय चुनाव आयोग को प्रतिवादी बनाया है। याचिकाकर्ता अश्विनी उपाध्याय ने दलील दी है कि जनता के पैसे से चुनाव से पहले मतदाताओं को लुभाने के लिए मुफ्त उपहार देने का वादा करना या बांटना स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव की पवित्र अवधारणा के खिलाफ है। याचिकाकर्ता ने कहा कि मुफ्त उपहार और कुछ नहीं, मतदाताओं को पिछले दरवाजे से रिश्वत देने का ही प्रयास है। यूं कहें कि राजनीतिक दल मुफ्त उपहारों के वादों से जनता का वोट खरीदने की कोशिश करते हैं। इससे चुनाव प्रक्रिया दूषित होती है। याचिकाकर्ता ने कहा कि इससे चुनाव मैदान में अवसरों की समानता का सिद्धांत प्रभावित होता है। आजाद भारत के पहले आम चुनाव के साथ ही निर्वाचन प्रक्रिया के लिए आचार संहिता बनाई गई। हालांकि इतिहास खंगालो तो पता चलता है कि देश में लोकतंत्र के प्रावधान 1100 साल पहले भी थे और आचार संहिता आज से ज्यादा सख्त थी। तमिलनाडु के प्रसिद्ध कांचीपुरम से 30 किलोमीटर दूर लगभग 1250 साल पुराना कस्बा है उथिरामेरूर। इसे लोकतंत्र के प्राचीनतम तीर्थ स्थलों में से कहा जाता है। यहाँ वैकुंठा पेरुमल मंदिर के चबूतरे की दीवारों पर 920 ईस्वी के आसपास चोल वंश का वे राज्य देश दर्ज है, जिनमें कई प्रावधान मौजूदा आदर्श चुनाव संहिता में भी है। सदियों पहले उथिरामेरूर के 30 वार्डों से 30 जनप्रतिनिधियों का चुनाव बैलेट सिस्टम से होता था। नियत दिन बच्चों, महिलाओं सहित सभी लोग ग्राम सभा मंडप में उपस्थित होते थे। सिर्फ बीमार, तीर्थ यात्रा पर गए लोगों को छूट थी। ताड़ के पत्तों पर प्रत्याशियों के नाम लिखकर संकरे मुंह वाले घड़े में डाले जाते थे। हर वार्ड का अलग बंडल होता था। पुजारी किसी बच्चे से ताड़पत्र निकलवाकर सबके सामने नाम पढ़ते थे। सबसे बुजुर्ग पुजारी विजेता की घोषणा करते थे। चुनाव में सभी वर्ग के लोग भाग ले सकते थे। इन्हीं तीस निर्वाचित लोगों में से योग्यता के अनुसार सिंचाई तालाब, बाग, परिवहन, स्वर्ण परीक्षण व व्यापार, कृषि, सूखा राहत आदि के लिए कमेटियां बनाई जाती थी। सेंट्रल विस्टा की नींव रखते वक्ता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इसका जिक्र किया था। इंदौर के देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर बुधवार सुबह कोरोना के एक दर्जन मामले सामने आने से हड़कंप मच गया। दुबई जाने के लिए पहुंचे अट्ठानवे यात्रियों में से 12 यात्री जांच के दौरान कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इसके बाद एयरपोर्ट पर डर का माहौल बन गया है।
पॉजिटिव यात्रियों को स्वास्थ्य विभाग की टीम को सौंपा गया है, जो यात्रियों को कोविड केयर सेंटर लेकर जा रही है। सभी यात्रियों के पास कोविड की नेगेटिव आरटीपीसीआर जांच रिपोर्ट थी, लेकिन सभी यात्रियों की एयरपोर्ट पर ही जांच के लिए बनाए गए लैब के काउंटर पर जांच की गई तो शुरुआत में ही छह यात्री पॉजिटिव पाए गए। इसके बाद दो अन्य यात्रियों की जांच रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई। इसके बाद एक एक कर बारह यात्री पॉजिटिव आ गए। लैब के डायरेक्टर अमोल कटारिया ने तुरंत इसकी सूचना एयरपोर्ट प्रबंधन के साथ ही जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग को दी। उन्होंने बताया कि 12 यात्रियों में सात महिला और पांच पुरुष हैं, जो इंदौर, रतलाम, उज्जैन और भोपाल के रहने वाले हैं। स्वास्थ्य विभाग की टीम भी एयरपोर्ट पहुंची। टीम ने सभी यात्रियों को आइसोलेशन एरिया में ले जाकर जानकारी दर्ज करने के साथ ही सामान्य स्वास्थ्य जांच भी की। पॉजिटिव आने के बाद कुछ यात्रियों ने कहा कि वे बिल्कुल ठीक है। गौरतलब है कि हर सप्ताह एयरपोर्ट पर ऐसे पॉजिटिव यात्री मिल रहे हैं।
वैज्ञानिकों का कहना है कि पहले माना जाता था कि मंगल ग्रह के दक्षिणी ध्रुव पर मिली विशाल झील में पानी के विशाल भंडार हो सकते हैं, लेकिन अब मंगल ग्रह पर तरल अवस्था में पानी मिलने की संभावनाएं खत्म हो गई है। तो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में थार पारकर जिले के खत्री मोहल्ला में मुस्लिम कट्टरपंथियों ने हिंगलाज माता मंदिर को निशाना बनाया और उसे बर्बाद कर दिया। वहीं भारत ने संयुक्त राष्ट्र के मंच पर एक बार फिर से पाकिस्तान को आईना दिखाया है। सैन्य संघर्षों के दौरान नागरिकों के संरक्षण के मसले पर जमकर लताड़ लगाई। इसी बीच रूस के यूक्रेन पर सैन्य कार्रवाई करने की आशंकाओं को लेकर बढ़ती चिंता के बीच पेंटागन ने 8,500 सैनिकों को नाटो बल के हिस्से के रूप में यूरोप में तैनात होने के लिए तैयार रहने को कहा है। तो उधर ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन की मुश्किलें बढ़ सकती है। अब यूके पुलिस प्रधानमंत्री पर कोविड 19 से जुड़े प्रोटोकॉल्स के उल्लंघन से संबंधित आरोपों की जांच करेगी। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
मंगल ग्रह पर शहर बसाने का सपना देख रही दुनिया के लिए बुरी खबर है। मंगल ग्रह पर तरल अवस्था में पानी मिलने की संभावनाएं खत्म हो गई है। वैज्ञानिकों का कहना है कि पहले माना जाता था कि मंगल ग्रह के दक्षिणी ध्रुव पर मिली विशाल झील में पानी के विशाल भंडार हो सकते हैं। हालांकि अब ताज़ा शोध से पता चला है कि यह पानी होने के धोखे के अलावा कुछ नहीं है। इससे पहले साल 2018 में पानी की तलाश कर रहे वैज्ञानिकों को दक्षिणी ध्रुव की रेडार से की गई जांच में तेज चमक दिखाई पड़ी थी। इसके बाद यह माना गया था कि परावर्तित हो रही चमक पानी हो सकती है। हालांकि अब ताज़ा शोध में इस खुलासे को लेकर विवाद हो गया है। अमेरिका के यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास के वैज्ञानिकों की ओर से रेडार तस्वीरों की फिर से की गई जांच में यह पता चला है कि वे किरणें पानी नहीं बल्कि ज्वालामुखी चट्टानें हैं। नासा की ओर से कराए जा रहे इस शोध में यह पता चला है कि जो चमक बर्फ में दिखाई दे रही है वह ठीक उसी तरह से है जैसे लाल ग्रह की सतह पर पूरे ज्वालामुखी इलाके में दिखाई देती है। वैज्ञानिकों ने कहा कि लाल ग्रह का दक्षिणी ध्रुव ठंडा और बंजर है। यहाँ पर पानी की तरल अवस्था में बने रहने के लिए जरूरी परिस्थितियां नहीं है। अब यही टीम एक नए मिशन पर काम कर रही है ताकि मंगल ग्रह पर पानी की तलाश की जा सके।
इमरान खान के तमाम दावों के विपरीत पाकिस्तान में मुस्लिम कट्टरपंथियों ने देश में एक बार फिर से हिंदू मंदिर को निशाना बनाया है। बताया जा रहा है कि पाकिस्तान के सिंध प्रांत के धार पारकर जिले के खत्री मोहल्ला में मुस्लिम कट्टरपंथियों ने हिंगलाज माता मंदिर को निशाना बनाया और उसे बर्बाद कर दिया। पाकिस्तान में पिछले 22 महीने में हिंदू मंदिरों पर यह ग्यारहवां हमला है। इस हमले के बाद पाकिस्तान हिंदू मंदिर प्रबंधन के अध्यक्ष कुशेन शर्मा मौके पर पहुंचे और मीडिया से बातचीत में कहा कि इस्लामिक कट्टरपंथी पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान की सरकार से भी नहीं डर रहे हैं। इस बीच हिंदुओं ने मंदिर पर हमले के विरोध में विरोध मार्च निकाला है। पाकिस्तान में अक्सर अल्पसंख्यकों को धार्मिक स्थलों को मुस्लिम कट्टरपंथी निशाना बनाते रहते हैं। ऐसा तब है जब इमरान सरकार ने दावा किया था कि अल्पसंख्यकों को सुरक्षा दी जाएगी। इससे पहले गत दिसंबर महीने में पाकिस्तान की आर्थिक राजधानी कहे जाने वाले कराची शहर में एक हिंदू मंदिर में कट्टरपंथियों की भीड़ ने हमला करके मां दुर्गा की मूर्ति के धड़ को तोड़ दिया था। कट्टरपंथियों ने मंदिर में काफी तोड़फोड़ भी की है। कराची में बड़ी संख्या में हिंदू रहते हैं। कट्टरपंथियों ने कराची के नरियानपुरा हिंदू मंदिर पर हमला किया था। इस हमले में जहां एक मूर्ति का धड़ अलग कर दिया गया है, वहीं मां दुर्गा की दूसरी मूर्ति को काफी नुकसान पहुंचा गया था। भारत ने संयुक्त राष्ट्र के मंच पर एक बार फिर से पाकिस्तान को आईना दिखाया है। सैन्य संघर्षों के दौरान नागरिकों के संरक्षण के मसले पर आयोजित कार्यक्रम में भारत ने पाकिस्तान को जमकर लताड़ लगाई है। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी मिशन में शामिल राजनयिक आर मधुसूदन ने वैश्विक मंच से कहा कि पाकिस्तान का आतंकवाद को पालने पोसने का इतिहास रहा है। दुनिया में कहीं भी कोई आतंकी घटना होती है तो उसकी जड़ कहीं ना कहीं पाकिस्तान में मिलती है। यही नहीं, उन्होंने कहा कि खूंखार आतंकवादी ओसामा बिन लादेन भी तो पाकिस्तान में ही मिला था। उन्होंने कहा कि यह पहला मौका नहीं है जब पाकिस्तान के अधिकारियों ने यूएन के मंच का इस्तेमाल भारत पर मनगढ़ंत आरोप लगाने के लिए किया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का आतंकवाद को शरण देने का इतिहास रहा है। दुनिया भर में फैल रहे आतंकवाद की जड़ कहीं ना कहीं पाकिस्तान में ही मिलती है। ओसामा बिन लादेन समेत कई आतंकवादियों को पाकिस्तान ने शरण दी है। हम यहाँ नागरिक सुरक्षा की बात कर रहे हैं तो इसे सबसे बड़ा खतरा आतंकवाद से है और पाकिस्तान का भारत के मुंबई में हुए आतंकी हमले से लिंक रहा है। यह नागरिकों पर हमले का सबसे बड़ा उदाहरण था। उन्होंने कहा कि पूरा लद्दाख एवं जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा था, है और रहेगा। पाकिस्तान के प्रतिनिधि इसके बारे में क्या सोचते हैं, हमें इससे मतलब नहीं है। रूस के यूक्रेन पर सैन्य कार्रवाई करने की आशंकाओं को लेकर बढ़ती चिंता के बीच पेंटागन ने 8,500 सैनिकों को नाटो बल के हिस्से के रूप में यूरोप में तैनात होने के लिए तैयार रहने को कहा है। राष्ट्रपति जो बाइडेन ने यूरोप के प्रमुख नेताओं से विचार विमर्श किया और अपने सहयोगी देशों के साथ एकजुटता प्रदर्शित की। अमेरिकी सैनिकों को यूरोप में तैनात करने के लिए तैयार होने का आदेश जारी किए जाने के बीच यह उम्मीद कम होती दिख रही है कि रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन अपने उस रुख के पीछे हटेंगे जिसे बाइडेन ने पड़ोसी यूक्रेन पर हमले के खतरे के रूप में आंका है।
इस दौरान यूक्रेन के भविष्य के साथ नाटो गठबंधन बल की विश्वसनीयता भी दांव पर है, जो अमेरिकी रक्षा रणनीति के केंद्र में है। वहीं पुतिन इसे शीत युद्ध की याद के तौर पर और रूसी सुरक्षा के लिए खतरे के रूप में देखते हैं। बाइडेन का मानना है कि यह संकट पुतिन के खिलाफ एकजुट होकर प्रयास करने की उनकी क्षमता का बड़ा परीक्षण है। पेंटागन के प्रेस सचिव जॉन किर्बी ने कहा कि संभावित तैनाती के लिए 8,500 अमेरिकी सैनिकों को तैयार किया जा रहा है। इन्हें यूक्रेन में नहीं बल्कि रूस की किसी भी आक्रामक गतिविधि की रोकथाम के लिए एकजुटता जताने वाले नाटो बल के भाग के रूप में पूर्वी यूरोप में भेजा जा सकता है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन की मुश्किलें बढ़ सकती है। अब यूके पुलिस प्रधानमंत्री पर कोविड 19 से जुड़े प्रोटोकॉल्स के उल्लंघन से संबंधित आरोपों की जांच करेगी। कहा जा रहा है कि पीएम जॉनसन के डाउनिंग स्ट्रीट आवास पर कोरोना नियमों का उल्लंघन किया गया है। इस संबंध में सरकार की आंतरिक जांच में सबूत मिले हैं कि वहां काफी संख्या में भीड़ जुटी थी। अब इस पूरे मामले की जांच करवाई जाएगी। ब्रिटेन के पीएम जॉनसन इस मामले में अपने राजनीतिक विरोधियों के निशाने पर पहले से ही है। कहा जा रहा है कि कोरोना प्रोटोकॉल में इंडोर भीड़ जुटाने की मनाही के बावजूद डाउनिंग स्ट्रीट में एक बर्थडे पार्टी के दौरान भीड़ जुटी थी। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मामला 2020 का है, जब कोरोना महामारी के चलते देश में लॉकडाउन लागू था। तमाम प्रतिबंधों के साथ लोग अपने घरों में कैद थे। ऐसे में ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस कुछ मेहमानों के साथ डाउनिंग स्ट्रीट में पिछले साल 19 जून को सरप्राइज बर्थडे पार्टी मना रहे थे। हालांकि पीएम ने इस मामले में सफाई देते हुए कहा है कि उन्हें लगा कि यह वर्क इवेंट है। बहरहाल लंदन की metropolitan police commissioner Cressida Dick ने कहा कि पुलिस अब मामले की जांच करेगी।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।